Good morning students, let us start chapter 18, class 4, the red handkerchief. It was about midnight, the telephone rang. अभी ये समय किसका था? Midnight, midnight याने आधी रात. अभी तभी एक phone आता है, Dr. Sam opened his eyes and took up the receivers. और जो Dr. Sam होते हैं, वो अपने आखे फोलते हैं और receiver को उठाते हैं, ने को phone उठाते हैं. Hello, he said. और वो कहते हैं के Hello, जैसे phone रिसीप करते हैं, तो उन्होंने भी यही कहा, May I speak to Dr. Sam, please said a voice. और उधर से जो phone आता है, जिसका वो उधर से आवाज आती है, कि क्या मैं Mr. Sam, उनसे बात कर सकते हूँ, तो speaking said Dr. Sam. तो Dr. Sam जो कहते हैं, हाँ, बोल रहा हूँ, This is Maria Sir, said the voice. अब wise से आवाज आती है, कि मैं कौन हूँ, Mariya बोल रही हूँ, sir, और Mariya कौन है, Mariya was a nurse in Dr. Sam's hospital, जो Mariya होती है, वो Dr. Sam के hospital में ही nurse होती है, The hospital was in a village called Diyalpur, जो hospital था, वो कहां था, एक गाउं में, जिसको उस गाउं में, दियालपूर, मतलब कहा जाता है उस गाउं को, उस गाउं में ये hospital था, Dr. Sam worked there during the day, and came back home every evening, जो Dr. Sam होते हैं, हमेशा morning time में जाते हैं, और वहां work करते हैं, पूरा दिन काम करते हैं, और साम के time घर लोडते हैं, What is it, Mariya? Ask Dr. Sam, तो जो Dr. Sam होते हैं, वो कहते हैं कि हाँ, क्या हुआ, Mariya? Sir, a woman has brought a little boy's head, Mariya, the boy had a bad cut on his head, तो बताती हैं कि Sir, एक woman आई है, एक छोटे से बच्चे के साथ, जिसके सर पर बहुत ज़्यादा चोड लगी है, Oh, I shall be there in half an hour, said Dr. Sam, तो Dr. Sam होते हैं, ठीक है, मैं आदे घंटे से पहुँचता हूँ, आदे घंटे से, Dr. Sam looked at his watch, Dr. Sam जो अपने घड़ी को देखते हैं, it was 11.30, और क्या टाइम था, साड़े ग्या रहा थे, he looked out of the window, बाहर देखते हैं खिड़की से, the night was dark and it was raining hard, और रात कैसी थे बहुत ज़्यादा देरा था, और बारिश बहुत तेज हो रही थी, देयालपूर was 10 miles from Dr. Sam's house, और Dr. Sam के घर से देयालपूर कितना था, 10 miles दूर था, देयालपूर कहा हैं, वो hospital थे देयालपूर में हैं न, गाउं हैं, उस गाउं का नाम देयालपूर है, Sir said Maria, Maria कहती है, इनके फादर जो हैं एक फैक्टरी में काम करते हैं, जो सहर वाली फैक्टरी है, और ये कुछ भी पे आपको नहीं कर सकते हैं, That's all right said Dr. Sam, Tell them not to worry, तो Dr. Sam होते हैं, वो कहते हैं कोई बात ने, उनको बताओ कि सब ठीक है, कोई बात ने और उनको बोलो कि चिन्ता न करें, Dr. Sam got into his car and drove off, और Dr. Car जो होते हैं, अपने कार को निकालते हैं और जल्दी से जाते हैं, The night was dark, जो रात थी बहुत अंधेरा था, और बारिज जो थी और तेज हो गई, बहुत तेज हो रही थी, The road to Diyalpur was not very good, जो road थी जाने की Diyalpur के, वो भी अच्छी नहीं थी, ज्यादा ठीक मतलब कि अच्छी नहीं थी, बट डॉक्टर सेम ड्रोप बेरी फास्ट, फिर भी ओ गाड़ी कैसे चला रहे थे कार को, बहुत तेज, He was thinking of the poor boy who had a bad cut on his head, और वो सोच रहते चलाते समय, उस बच्चे के बारे में जो बहुत ज़्यादा जख्मी हो चुका था, डॉक्टर सेम लुक्ट एट हीज वाच, वो अपने घड़ी को देख रहे थे, इट वाड़ी ट्वाड़ी को देख रहे थे, और अब जाते जाते उनको पहले से ही बारा बज़ी चुके थे, Suddenly a man jumped out from behind a tree, he stood right in front of डॉक्टर सेम्स कार, अब अचानक जो कार चलाते चलाते अचानक उनके गाड़ी के सामने एक इंसान आता है, जो पेड के पीछे चुपा हुआ होता है, अचानक उसके कार के सामने आ जाता है, और वो उनको जाके सीधे खड़ा हो जाता है, अब यहाँ पे डॉक्टर द्याल होते हैं वो ब्रेक लगा देती हैं और कार जोती रुख जाती अब उस इंसान के हाथ में क्या होता है एक बड़ा सा नाइफ होता है और वो चिला के कहता है डॉक्टर सैम को कि बाहर निकलो वो अपनी बात बताने की कोशिस करता है कि मैं बहुत जल्दी में हो वहाँ पे छोटा सा बच्चा इतना ही बोलता है कि आगे कहता है सेट अप and get out कहता है कि चुप रहो मुझे भी तुम बाहर निकलो और मुझे भी जल्दी है और वो जो इंसान था बहुत लंबा और मजबूत था मरला हैस्ट पूष्ट दिख रहा था तगड़ा दिख रहा था और वो कैसा पहना हुआ था कपड़ा गंदा he had a red hankerchief round his neck और उसके neck पे जो था एक red hanky भी थी यानिक एक रुमाल था बांदा हुआ he opened the door of Sam, Dr. Sam's car, throw him out and jump in और वो car, Dr. Sam की car की जो door होती है उसको खोलता है और जो Sam होते है उनको बाहर निकाल देता है और खुद जंप होके अंदर बैठ जाता है I am sorry he shouted but I must reach Diyalpur advance and then he drove away और वो कहता है कि मुझे माफ करना चिलाते हुए और कहता है मुझे जल्दी है और अभी तुरंत मुझे पहुचना ऐसे कहते हुए वहाँ से गाड़ी लेके चला जाता है Dr. Sam got up from the muddy road अब जो Dr. Sam होते उसको धक्का दिया था तो गिर गया था तो उसके कीचन लग गया था वहाँ से वो उठता है He wiped his hands and clothes he wiped his eyes and looked into the darkness अब वो अपने कपड़े को हाथ को सब को साप करता है और eyes भी सब जगह साप करता है और देखता है कि कितना देरा है टाइम को भी देखता है What shall I do? Now अब कहता है कि मैं अब क्या करूं? He said It is yet five miles to दयालपूर कहता है कि अगर five miles जो मतलब कि अपने वहाँ जहां पर उतार दिया गया तो कार वो लेके चला गया तो वहाँ से distance दयालपूर को five miles था He was thinking about the little boy in the hospital और वो उस समय भी किसके बारे में सोच रहा था उस छोटे से बच्चे के बारे में सोच रहा था I shall walk to the hospital He said I am walking all the way to दयालपूर और वो क्या सोच रहा था इस बारे में सोचा और सोचा कि मैं पैदल जाऊंगा hospital तक और यह कहने के बाद वहाँ से पैदल चल देता है दयालपूर के लिए यानि कि hospital के लिए he reached the hospital at about one o'clock और जब वो hospital कितने बज़े पहुँचा एक बज़े पहुचा मारिया वास वेटिंग फोर हीम अब वहाँ पे मारिया जो नर्स थी वो वेट कर रही थी किसके लिए Mr. जो डॉक्टर होते उनके लिए I am sorry Dr. C said the boy died half an hour ago और वो कहते कि I am sorry जो बच्चा है आदे गंटे पहले ही मर गया है A man was crying my son my only son जो आदमी होता है वो चिलाता है रोता है और कहता है मेरा बच्चा मेरा बेटा इस तरह कि वो रोता है Dr. Sam looked at the man और जो Dr. Sam होते हैं वो man की तरफ देखते हैं The man was tall and strong और man जो था बिल्कूल वही था लंबा सा strong यानि मजबूत बढ़िया जो बढ़िया मोटा ताजा He was wearing dirty clothes और वो कपड़े जो होते हैं गंदे ही पहना था जैसे कि वहाँ पे उसने देखा था And he said he had a red handkerchief round his neck और उसके गले में ठीक उसी तरह से हैंकी लाल कलर की बांदी हुई थी तो यहाँ पर क्या समझ में आ रहा है कि जो man है किसकी doctor Sam किसकी तरफ देख रहे थे वो जो बच्चा मर गया है उसी के father थी जो man वहाँ पर मिला था है जो car लेके भागा था तो यह उसी का बेटा था अपने बेटे के लिए यहाँ पर दोड़ता हुआ आ रहा था जिसके लिए जो doctor Sam थे उस बच्चे की इलाज के लिए आ रहे है तो वहीं पी यह उसके father थे कि अपने बच्चे को देखने के लिए जल्दी में आये थी है ना तो क्या समझ में आया है कि यह बच्चा इसी आदमी इसी इंसान का बेटा है है ना तो यह थी स्टोरी नेक्स टाइम आप किसके solution थैंक यू